दोस्तों नमस्कार। 2023 खत्म होने में बस दो ही दिन बाकी है और इसके बाद नया साल लग जाएगा और नए साल के साथ ही शुरुआत हो जाएगी NPCI की कुछ नई गाइडलाइन की, जिसमें कुछ के बारे में मैं आपको पहले बता चुका हूं और कुछ के बारे में मैं आपको अभी बता रहा हूं, जैसे जैसे NPCI की तरफ से नए नए अपडेट आते जा रहे हैं। तो इसलिए पहले तो आप इस वीडियो को पूरा सुनिएगा, समझिएगा और किस प्रकार से ये AEPS संचालकों के लिए फ़ायदे का सौदा भी हो सकता है, किस प्रकार से उनकी इनकम बढ़ा सकता है, ये हम इस वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। क्योंकि पिछले कुछ अपडेट से रिटेलरों के जो कमेंट आ रहे थे उनके हिसाब से उनको लग रहा है कि AEPS का बिजनेस अब बंद कर देना चाहिए या बंद हो जाएगा, लेकिन किस प्रकार से इसका बेनिफिट भी मिल सकता है, ये आपके लिए एक अवसर लेके आया है, ये सारा कुछ हम इस वीडियो में जानेंगे। बहुत सारे रिटेलर तो इस बात से भी परेशान थे जिनने बहुत अच्छा काउंटर खोला, उनकी प्रॉपर एक दुकान है, आईडी लेके वो काम कर रहे थे, लेकिन देखा उनने कि उनकी देखा सीखी उनके मोहल्ले में आस पड़ोस में कुछ और लोग ने भी आइडिया ले ली, कुछ दुकान से काम कर रहे, कुछ घर से काम कर रहे और उनका व्यापार कहीं ना कहीं प्रभावित हुआ। लेकिन मुझे अपने अनुभव से, मैं 2017 से AEPS इंडस्ट्रीज़ में हूँ, इतनी आईडी बनाने के बाद जो अनुभव प्राप्त हुआ उससे ये लग रहा है कि इस अपडेट के बाद बहुत सारे लोग, शायद 30% से ज़्यादा लोग ऐसे होंगे AEPS के रिटेलर जो काम करना बंद कर देंगे। और वो कौन लोग होंगे जिनने शौकिया या केवल घर परिवार की पैसे निकालने के लिए ये आइडिया ली होंगी। क्योंकि NPCI की जो अपडेट अभी हम आगे आपको डिस्कस करेंगे उनको ये लागू नहीं कर पाएंगे। नई आईडी बनने के लिए जो पैरामीटर दिए जा रहे हैं वो ये लोग फॉलो नहीं कर पाएंगे, तो ये कहीं ना कहीं बंद होते जाएंगे। और इन्होंने जो अच्छे रिटेलरों का काम खराब कर दिया रहा, उनका बिजनेस खराब कर दिया था, वो सब आपको आगे मिलेगा। और हो सकता है, अब मैं समझ नहीं पा रहा कि इसको पब्लिकली इस वीडियो में बोला जाए या ना बोला जाए, कि जो आप AEPS पर इनकम कर रहे हैं अदर देन कमीशन, वो शायद आप बढ़ा के भी अब ले पाएंगे, क्योंकि जब इतनी झंझट रहेगी तो कम पैसे के लिए तो कोई काम नहीं करेगा। पहला अपडेट तो मैं आपको ये बता दूं कि जो क्लोन बना लिया जाता है फिंगर का, अंगूठे का, सिलिकॉन के माध्यम से, तो जो पुरानी फिंगरप्रिंट डिवाइस हैं वो उसको भी रीड कर लेती हैं। तो AEPS में अब ये वाली डिवाइस काम नहीं करेंगी। आपने एल जीरो एल वन ऐसा सुना होगा पैरामीटर, तो आपने देखा होगा मंत्रा जो हमारी आ रही है उसका भी एक नया मॉडल आ गया है, मार्फो L one L two L three इस प्रकार के मॉडल उसके आते थे, तो पुराने वो बंद हो चुके हैं, नए अब आ रहे हैं। तो बहुत सारे ऐसे फिंगरप्रिंट डिवाइस जो कि यू के नए पैरामीटर पे खरी नहीं उतरेंगी, नए आरडी सर्विस को फॉलो नहीं करेंगी, वो बंद हो जाएंगी। तो इससे क्या होगा कि आपको कभी ना कभी अपनी फिंगरप्रिंट डिवाइस को परचेस करना पड़ेगा, नई खरीदना पड़ेगा। तो जो शौकिया तौर पे काम करने वाले हैं वो इतना खर्चा नहीं करेंगे कि 2-3 हज़ार की नई डिवाइस लेंगे, वो काम बंद कर देंगे। जो हमारे अच्छे रिटेलर भाई हैं उनको तो ये फिर करना पड़ेगा। तो एक तो ये अपडेट है। तो इससे दो फायदे क्या हुए कि कुछ जो रिटेलर हैं वो कम हो जाएंगे, बिजनेस आपके पास आएगा, फ्रॉड रुक जाएंगे, तो NPCI जो धीरे धीरे सख्ती बरत रहा है कहीं ना कहीं उस पर कमी आएगी, क्योंकि सिलिकॉन वाले फिंगर वो काम नहीं करेंगे। बैंक भी जो कई बैंक अपना AEPS बंद कर रहे हैं, जब वो देखेंगे कि फ्रॉड रेट में कमी आई है तो जो NPCI की गाइडलाइन है कि कम से कम 5 फ्री ट्रांजैक्शन देना चाहिए, वो बैंक उस पर इम्प्लीमेंट करेंगे। Central bank of India, BOB, ऐसे बहुत सारे बैंक हैं जो बंद करके रखे हैं। दूसरा अपडेट यहाँ पर जो था कि हर फिंगर सॉरी हर ट्रांजैक्शन के पहले, विड्रॉल ट्रांजैक्शन के पहले हमारे रिटेलर को अंगूठा लगाना पड़ेगा। और इसमें एक और नया अपडेट ये आया है कि अगर लगातार उसका 3 बार फिंगर मैच नहीं खाता है तो 24 घंटे के लिए आईडी ब्लॉक हो जाएगी। तो ये सबसे चिंताजनक अपडेट यहाँ पर है कि जैसे आपके पास एक ग्राहक आया, आपको पैसा निकालना है, आपने अपना फिंगरप्रिंट लगाया, फिर आप रिटेलर का लगाओगे, लेकिन जब आप अपना लगा रहे हो तो लगातार यदि 3 बार ऐसा हो गया कि आप ही का फिंगर मैच नहीं खाएगा तो यूआईडी इसको सस्पिशियस मानेगा कि ऐसा तो नहीं कि आप आ, फेक फिंगर लगा रहे हो, क्योंकि जो फेक फिंगर होते हैं, सिलिकॉन वाले फिंगर होते हैं, कई बार वो एक बार में नहीं पकड़ते हैं, तो इसलिए वो आपकी 24 घंटे के लिए आईडी ब्लॉक कर देगा। ये आईडी 24 घंटे के बाद चालू भी हो जाएगी और यदि आपका सक्सेस रेट कम रहेगा, मतलब डेली ऐसा होगा, कई बार ऐसा होगा, तो एक्स्ट्रा वेरिफिकेशन, मतलब आपका डिस्ट्रीब्यूटर, आपका सुपर डिस्ट्रीब्यूटर या आरएम के माध्यम से एडिशनल वेरिफिकेशन किया जाएगा, तब जाके ये आपकी आईडी चालू होगी। और हो सकता है कि NPCI मना भी कर दे कि आईडी चालू नहीं करना है। तो दूसरा अपडेट तो यहाँ पर ये आ गया। तीसरा अपडेट यहाँ पर है कि आपको अपनी जो करंट लोकेशन सेंड करनी पड़ती है या शेयर करनी पड़ती है, जिसको हम करंट लोकेशन भी बोलते हैं, और शायद आपने लैंगिट्यूड लॉटिट्यूड भी वर्ड सुना होगा, तो ये दशमलव के बाद 5 अंक तक इतनी एक्यूरेसी से आपको ये देना पड़ेगा, ताकि कल के दिन यदि कोई फ्रॉड होता है तो बैंक, NPCI या rbi आपकी एग्जैक्ट लोकेशन ट्रैक कर पाए कि आप कहाँ से ये आईडी चालू हुई थी और कहाँ पर ये फ्रॉड हुआ है, आपको ये देना पड़ेगा। दूसरा, आप 10, 20, 30 वाले जो ट्रांजैक्शन है वो अब आप नहीं कर पाएंगे। ये मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ कि 50 रुपए के मल्टीप्लाई से ही आपके ट्रांजैक्शन होंगे। तो ये बेसिकली 3-4 अपडेट इंपॉर्टेंट है आपके लिए। और मैं पुनः आपसे निवेदन करूंगा कि इसमें दो चीज़ और ऐड कर लीजिएगा जो कि आगे 100% होंगी। अभी हम जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उसमें हम किसी भी कस्टमर का जब पैसा विड्रॉल करते हैं तो रजिस्टर आप प्रॉपर फॉर्मेट में मेंटेन नहीं कर रहे हैं, तो आप उसको मेंटेन जरूर करिए, क्योंकि बंद आईडी को जब चालू किया जाता है, AEPS के फेल ट्रांजैक्शन की कभी कंप्लेंट जाती है और आपकी आईडी ब्लॉक है, बंद है, पैसा ब्लॉक कर दिया कंपनी ने, तो उसको भी अनलॉक करने के लिए आपका रजिस्टर मांगा जाता है। दूसरा, इसमें भी बहुत सारे लोग क्या करते हैं, दो दो जो लोग रजिस्टर मेंटेन कर रहे हैं लेकिन दो कंपनी तीन कंपनी चला रहे हैं, तो उसी में उनने पेनियर का भी लिख दिया, उसी में roinet भी लिख दिया, उसी में spice money, मतलब जितनी कंपनी का काम कर रहे हो, फिर ये आपके लिए दिक्कत होने वाली है, क्योंकि कंपनी फिर इसको कंसीडर नहीं करेगी। तो या तो आप एक कंपनी के साथ काम करें, या अगर एक से ज़्यादा आईडी यूज़ कर रहे हैं तो मल्टीपल रजिस्टर आप मेंटेन करें। इसका फ़ायदा आपको भी है कि कल के दिन आपका पैसा कहाँ से विड्रॉल हुआ था आपको पता हो, क्योंकि कई रिटेलर हमारे भी ऐसे हैं वो भूल जाते हैं कि सर हमने फिनो से निकाला था, roinet से निकाला या spice money से निकाला, तो ये कन्फ्यूज़न आपकी क्लियर हो जाएगी। दूसरा, आईआईबीएफ के लिए मैं आपको बार-बार बोलूँगा कि कैसे भी करके आप इसको आईआईबीएफ का एग्ज़ाम निकालिए, क्योंकि आ, आगे आप सब कुछ अच्छा कर पा रहे हैं, सारा कुछ सही चल रहा है, लेकिन अगर जब भी NPCI या rbi की तरफ से ये गाइडलाइन आ जाएगी कि आईआईबीएफ का एग्ज़ाम मैंडेटरी है, कंपलसरी करना है, और अगर आपने नहीं किया तो भी आप ये इनकम खो देंगे, आपका ये बिजनेस बंद हो जाएगा। बाकी आप जैसे बहुत सारे लोग हैं kiosk सिस्टम के लिए हम लोग से बार-बार बोलते हैं कि सर sbi का हम कैसे लें, BOB का कैसे लें, तो जब आप वो लेने का प्रयास कर सकते हो, वहाँ भी बार-बार आपको अंगूठा लगाना पड़ेगा, तो AEPS में भी लगाने में हर्ज क्या है। यहाँ कम से कम आपको बैंक के जैसे टारगेट नहीं रहेगा। बैंक में आप काम करोगे तो आपको बहुत सारे टारगेट भी छुपे हुए रहते हैं, बीमा करना पड़ता है, कभी लोन रिकवरी भी करवाते हैं, कुछ दूसरी परेशानियाँ भी होती हैं। तो यहाँ आपको सिर्फ दो बार अंगूठा ही लगाना है अपना। तो आप इसको ख़राब अपडेट मत मानिए। मैं समझ रहा हूँ कि कुछ दिन कुछ हफ्ते आपको परेशानी ज़रूर होगी, लेकिन ओवरऑल देखेंगे कि आपके पास बिजनेस बढ़ेगा, आपके पास कस्टमर का जो वॉकिंग है वो बढ़ेगी, आपके पास ज़्यादा कस्टमर आएंगे पहले की तुलना में, क्योंकि बहुत सारी आइडिया बंद होंगी। और हम अपने सभी कंपनी, जितनी भी कंपनी का मैं काम कर रहा हूँ, उसके जो मेरे डाउनलाइन के डिस्ट्रीब्यूटर हैं, मैं उनसे पुनः निवेदन करूँगा कि आप लोगों के पास भी एक अच्छा अवसर है, आप एक्टिवली होकर काम करें। बहुत सारे लोग हैं दो-दो साल से आईडी नहीं बनाई है, लेकिन अब नई आईडी की डिमांड भी आएगी। जो लोग अपने माता-पिता के नाम पे चला रहे थे, कुछ, कुछ लोग ऐसे थे जो उस समय 17 के थे, 18 के नहीं हुए थे, तो उनके नाम पे आईडी नहीं बन सकती थी, उनने अपने माता-पिता के नाम पे बनाया। अब चूंकि अगर मान लीजिए वो 1-2 साल पुरानी है, अब 18 के हो गए होंगे और वो नए नियम के तहत खुद अपना अंगूठा लगा के काम करना चाहेंगे, तो नई आईडी की डिमांड भी जनरेट होगी। तो आप एक्टिवली काम करिए, सपोर्ट दीजिए। और अगर आप एमपी के हैं तो आप हमसे roinet के आईडी के लिए संपर्क कर सकते हैं। यदि आप जबलपुर के आसपास के हैं तो आप spice money और paynearby के आईडी के लिए हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने नंबर दिया है। नंबर केवल और केवल आईडी लेने के लिए है, जानकारी देने के लिए नहीं है कि आप कॉल करके कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन पूछे तो वो हमारा स्टाफ आपको नहीं दे पाएगा।
आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आए तो आप इसको लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आशा करते हैं कि आने वाला नया वर्ष जो है आपके लिए सुख, समृद्धि और शांति लेकर आएगा।